हलो मेरे प्यारे बच्चों आज हम पढ़ेंगे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द तो चलिए शुरू करते हैं कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो अनेक शब्दों के स्थान पर प्रयोग किये जाते हैं ऐसे शब्दों को हम अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहते हैं जो शिकार करता हो शिकारी जो खाना बनाता हो रसोईया जो धोका देता है धोके बाज जो भीक मांगता है बिखारी सुक देने वाला सुखद जो लायक नहीं है नालायक जो मास में एक बार हो मासिक जिसके समान कोई दूसरा ना हो अदुर्थिय जो दूसरों के अधीन हो पराधीन जो इश्वर को मानता हो आस्तिक अपने देश में बनी वस्तू स्वदेशी जो परीश्रम करता है परीश्रमी जो लोगों में प्रिय हो लोग प्रिय आलोचना करने वाला आलोचक जो प्रती दिन होता है देनिक जो पड़ा लिखा हो शिक्षित जो चूने योग्य ना हो अचूत जिसमें स्वाल्थ की भावना हो स्वाल्थी जिसका अंत ना हो अनन्त जिसका पार ना हो अपार जो सब कुछ जानता हो सर्वग्य जो थोड़ा जानता हो अल्पग्य जो कभी बूड़ा ना हो अजर जो कभी ना मरे अमर जिसमें धैर्य ना हो अधीर जिसमें रस ना हो निरस जो वन में रहता हो वनवासी तब करने वाला तपस्वी जिसमें दया ना हो निर्दई शक्ती का उपासक शाक्त रास्ता दिखाने वाला पत्प्रदर्शक जिसकी इच्छाएं बहुत उची हो महत्व कांशी शहर में रहने वाला शहरी जिसके माता पिता ना हो अनात जो बाल काटता हो नाई चार पैरों वाला चौपाया बहुत बोलने वाला वाचाल नीचे लिखा हुआ निमन लिखित जो सिलाई करता हो दरजी कम बोलने वाला अल्प भाशी जो छोटा भाई हो अनुज अच्छे चरित्र वाला सचरित जो कुछ नहीं जानता हो मूर्क मीठा बोलने वाला मृद भाशी पीछे पीछे चलने वाला अनुच्चर जो बड़ा भाई हो अग्रज जो बहुत अधिक काम करता हो करमट मन को प्रसन करने वाला मनोरंजक अपनी शक्ति के अनुसार यथा शक्ति शक्ति